तो स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल Examtablet में। दोस्तों, हरियाणा में anm, gnm और मल्टीपर्पज़ हेल्थ वर्कर का फर्स्ट राउंड का यहाँ पे choice filling स्टार्ट हो चुका है और इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी आ चुका है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं इसका जो ऑफिशियल वेबसाइट है ये आपका nursing dot online counselling dot C O dot in. तो ये लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दे दूंगा और वहां से भी आप जा सकते हैं इसकी ऑफिशियल वेबसाइट में। और यहां पे आपका ये नोटिस आ चुका है कि आपका कब तक यहां पे आप choice filling कर पाएंगे। तो चलिए इसको ओपन करके देख लेते हैं। तो दोस्तों, ये ओपन हो चुका है और आप यहाँ पे देख सकते हैं जो आपका रीशेड्यूल किया गया है फर्स्ट राउंड एडमिशन का। तो यहाँ पे जो आपका प्रेफरेंस लॉकिंग या फिर choice filling जो है ये आप कब तक कर पाएंगे, तो ये आप 10 अक्टूबर 2022 तक कर पाएंगे। तो उससे पहले आप ज़रूर कर लें। 10 अक्टूबर 2022 रात के मध्यरात्रि ग्यारह बज के उनसठ मिनट तक आप इसको कर पाएंगे preference locking choice filling first round के लिए। और उसके बाद देखिए आपको जो कोर्स आपको अलॉट किया जाएगा या फिर जो इंस्टीट्यूट आपको मिलेंगे ये आपको कब पता चलेगा, तो ये आपको पता चलेगा 12 अक्टूबर 2022 को। और फिर उसके बाद देखिए आपका जो वेरिफिकेशन होगा डॉक्यूमेंट्स का, और फिर आपका जो देखिए फ़ी डिपोजिशन या फिर admit the students by institute in online portal. तो देखिए ऑनलाइन पोर्टल में जो आपका एडमिशन भी होगा तो ये कब होगा, ये आपका 13 अक्टूबर 2022 से लेकर 14 अक्टूबर 2022 तक। और उसके बाद फिर यहाँ पे जो सेकंड राउंड के लिए होगा ये आपका प्रेफरेंस लॉकिंग देखिए कब से स्टार्ट होगा। पहले तो आपको यहाँ पे वैकेंट सीट दिखाएंगे कि फर्स्ट राउंड यहाँ पे होने के बाद, एडमिशन होने के बाद कितनी सीटें बची हुई हैं, ये आपको पता चलेगा 15 अक्टूबर 2022 को। और उसके बाद फिर जिन बच्चों का नहीं हुआ है तो वे फिर से यहाँ पे प्रेफरेंस लॉकिंग या फिर choice filling करेंगे, जो कि आप यहाँ पे 16 अक्टूबर 2022 से लेकर 17 अक्टूबर 2022 तक कर पाएंगे। फिर आपको भी जो इंस्टीट्यूट या फिर कोर्स अलॉट होंगे तो ये आपको पता चलेगा 19 अक्टूबर 2022 को। और उसके बाद फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स का, और उसके बाद फिर फ़ी डिपोजिशन और admit the students by institute in online portal, तो ये आपका होगा 20 अक्टूबर 2022 से लेकर 21 अक्टूबर 2022। और उसके बाद फिर आपका देखिए मॉपअप राउंड के लिए टेंटेटिव जो रीशेड्यूल किया गया है तो ये कब है, ये आपका जो भी सीट सेकंड राउंड एडमिशन के बाद बचेंगे तो ये आपको कब दिखाई देगा, ये आपको 22 अक्टूबर 2022 को दिखाई देगा। और फिर यहाँ पे आपका जो देखिए opening the portal for the fresh registration, तो फिर आपको यहाँ पे फ्रेश रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। Verification of original documents for eligibility, fee deposition, और यहाँ पे admit the students by institute in online portal, तो ये आपको 23 अक्टूबर 2022 से लेकर 31 अक्टूबर 2022 तक होगा। और इसका जो लास्ट डेट होगा देखिए रजिस्ट्रेशन का, क्लोजिंग का, तो ये कब होगा, ये आपको 31 अक्टूबर 2022 को शाम के तीन बजे ये बंद हो जाएगा। देखिए आपको choice filling जो करना है वो आपको कैसे करना है, तो सबसे पहले इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको आना है, जो यहाँ पे लिखा हुआ है आप देख सकते हैं nursing dot online counselling dot C O dot in. तो इस पर आप आइएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे इस तरीके से ओपन होगा और उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा रजिस्टर्ड कैंडिडेट, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद देखिए आपको इस तरीके से एक पेज खुलेगा। यहाँ पे आपको आपका यूज़र आईडी देना है, उसके बाद आपको यहाँ पे अपना पासवर्ड देना है और उसके बाद फिर आप लॉगिन करेंगे तो वहाँ पे आपको फिर ऑप्शन मिलेंगे प्रेफरेंस लॉकिंग के। और वहाँ पे आपको जितने भी गवर्नमेंट कॉलेज हैं और जितने भी प्राइवेट कॉलेज हैं तो वे सारे के सारे वहाँ पे लिस्ट में रहेंगे। तो आप वहाँ पे प्रेफरेंस सेलेक्ट कर सकते हैं कि सबसे जैसे एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, इस तरीके से आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि आप सबसे पहले आप अगर आपको चांस मिले तो सबसे पहले आप किस में एडमिशन लेना चाहते हैं। तो इस तरीके से आप प्रेफरेंस अपना चूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और वीडियो को Like करें, शेयर करें और अगर आप हमारे इस चैनल में नए व्यूअर हैं तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले इसका नोटिफिकेशन आपको मिल पाए।